नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चंदन कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Crack Ncert पे। दोस्तों, आपसे जब भी भी कोई कुछ पूछा जाता है कि दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस कंट्री के पास है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या, तो आप झट से उत्तर देते हो कि वह देश चीन है। और आपको ये भी उसके साथ ही साथ पता रहता है कि इंडिया दूसरे नंबर पे आता है बाई पॉपुलेशन, जनसंख्या के हिसाब से। पर क्या आपको ये पता है कि तीसरे नंबर पे कौन है और चौथे नंबर पे कौन सा कंट्री आता है? नहीं पता है। और आपको शायद ये भी नहीं पता होगा कि चीन और इंडिया में इतना ज़्यादा पॉपुलेशन क्यों है, ठीक है। और हम लोग ये भी बात करेंगे कि चाइना ने क्यों वन चाइल्ड पॉलिसी अपनाया था जो कि ख़त्म कर दिया, ये सारा कुछ डिटेल में बताऊंगा। इसके साथ हम इन सभी देशों का तुल कंपेरिजन करेंगे कि क्यों वहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन हो गया, दूसरे देशों से ज़्यादा हो गया, और ये लोग अभी कैसे कंट्रोल कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं और आपको बता दूं कि पॉपुलेशन किसी भी कंट्री के लिए वरदान भी साबित होता है और अभिशाप भी साबित हो सकता है। मतलब वरदान भी है और अभिशाप भी है। वरदान तब है जब जनसंख्या उस देश के रिसोर्स के बैलेंस में रहेगा। मतलब अगर किसी देश में उतना ही रिसोर्स है जितने लोग हैं तो वो देश बहुत जल्दी ही सुपर पावर बन सकता है। पर अगर कोई देश जिसके पास रिसोर्स कम है और लोग बहुत ज़्यादा हैं, तब होता है वहाँ पे क्या स्टार्ट होता है, गरीबी, भूखमरी, ठीक है, अकाल वहाँ स्टार्ट होता है और वह देश गरीब का गरीब रह जाता है। चलिए हम अपने वीडियो को बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा सेशन क्या है, Countries in the world by population. दुनिया के वो दस देश जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन अभी रखे हुए हैं। दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला कोई देश है तो वो है चाइना। चीन दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या लिए हुए है और ये जनसंख्या कितना है, 143 करोड़। याद रखिएगा ये आंकड़ा कब का है, 2021 इसी साल का है। और इसके हिसाब से इसका कितना पॉपुलेशन है, 143 करोड़। और मैं आपको बता दूं कि चीन से जो हम कंपेयर करते हैं पॉपुलेशन में कि वो एक नंबर है और हम लोग दो नंबर है, तो मैं आपको बता दूं कि चीन हम लोग से बहुत बड़ा है, इलाका इलाके में बहुत बड़ा है, हमसे तीन गुना ज़्यादा उसका एरिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका एरिया कितना है, 93 लाख किलोमीटर स्क्वायर, और हम लोग से तीन गुना अधिक है। और इसका जो डेंसिटी है, एक किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, 153, एक किलोमीटर में एक सौ तिरपन लोग ही रहते हैं, जो कि कम ही है, हम हमसे बहुत कम है। और इसके साथ बता दूं कि जो चीन का जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी हद से बढ़ रहा था चीन में, तो इसको लगाम लगाने के लिए क्या किया, वहाँ के सरकार ने वन चाइल्ड पॉलिसी अपना लिया। मतलब एक से अगर ज़्यादा कोई अगर बच्चा पैदा करता है तो उसको पनिशमेंट मिलेगा, उसका ज, उसके प्रॉपर्टी को सीज कर लिया जाएगा, उसे जेलों में डाल दिया जाएगा। ये पॉलिसी कब स्टार्ट किया गया था चीन में? 1979 में। पर ये पॉलिसी के कारण चीन का जनसंख्या घटने लगा, ठीक है, और जनसंख्या घटने लगा और जो पहले की जो पॉपुलेशन थी वो बूढ़ी होने लगे, ज़्यादा एज होने के कारण उनमें काम करने का क्षमता घट गया। इसी कारण इसने वन चाइल्ड पॉलिसी को हटा दिया 2015 में। अभी चीन में एक परिवार को दो बच्चे पैदा करने का छूट है, मतलब दो संतान वो ले सकते हैं। इस बात को याद रखिएगा। और इसके साथ मैं बता दूं कि चीन में जो लोग रहते हैं उनका एवरेज एज कितना है, 38 इयर्स, अड़तीस साल के मतलब उनका एवरेज एज चल रहा है, जो कि ठीक ही ठाक है। और दुनिया में चीन का जो पॉपुलेशन है वो कितना परसेंट आता है आपका, साढ़े अठारह परसेंट। याद रखिएगा, ची-, चीन के पास जितना जनसंख्या है वो पूरा दुनिया का साढ़े अठारह परसेंट है। तो अब चलते हैं, अब दूसरे कंट्री के बारे में बात करते हैं कि दूसरा कंट्री कौन है जिसका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। तो आप भली भांति परिचित होंगे, वो हमारा खुद का देश भारत है। और भारत में अभी कितने ज़्यादा पॉपुलेशन है तो 138 करोड़, 2021 के अनुसार 138 करोड़ है। तो आपको बता दूं 138 करोड़ क्यों हुआ, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारे अटैक हुए। इतिहास आप देखिएगा तो बहुत सारे आक्रमण हुए और आक्रमण होने के बाद भारत का जो गौरव था, मतलब संपत्ति को देख के कितने लोग यहीं बस गए और हमारे ऊपर यूरोपियन लोग आए, मुगल लोग आए, काफ़ी सारे लोग आए जो यहाँ पे बस गए। और इंडिया और पाकिस्तान का जब बंटवारा हुआ तो उस तरफ से जितने भी शरणार्थी थे वो इंडिया में आए। उस समय 50 से 60 लाख शरणार्थी आए थे। और जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, जो कि पहले पूर्वी पाकिस्तान था, उसको आज़ाद कराकर बांग्लादेश बनाया गया, तो वहाँ से 1.5 करोड़ लोग इंडिया में आकर रहने लगे। तो ऐसा कहा जा सकता है कि इंडिया शरणार्थियों का देश है, क्योंकि इसने बहुत सारे लोगों को दुनिया के, दुनिया भर के बहुत सारे लोगों को अपने यहाँ शरण दिया हुआ है। याद रखिएगा, इसीलिए इसका जनसंख्या इतना ज़्यादा है। और मैं आपको बता दूं कि डेंसिटी चार सौ चौंसठ लोग रहते हैं एक किलोमीटर में। ये डेंसिटी क्या होता है, एक किलोमीटर में रहने वाले लोग। तो ये कितना है, चार सौ चौंसठ, जो कि बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इसको कम रहना चाहिए। और जो हमारा एरिया है वो 32 लाख है, मतलब हम लोग चीन से, अ, ती-, अ, चीन से काफ़ी छोटे हैं। और, और आपको मैं बता दूं कि इंडिया का जो पॉपुलेशन बढ़ रहा है वो धीरे-धीरे इतना बढ़ जाएगा कि 2027 में हम लोग चीन को पीछे छोड़ के एक नंबर पर आ जाएंगे। याद रखिएगा, क्योंकि इंडिया का बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। आप यहाँ देख लीजिए, इंडिया का एक साल में 2.2% के रफ्तार से बढ़ रहा है और वहीं चीन 1.7% का रफ्तार से बढ़ रहा है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो 2027 में हम, हम लोग चीन को पीछे छोड़ देंगे।
और उसके साथ बता दूं कि इंडिया का जो एज है, लोगों का जो एवरेज एज है वो 28 साल है। आप याद रखिए, नरेंद्र मोदी जी भी बोलते हैं, काफ़ी बार आपने सुना होगा टीवी में कि दुनिया में सबसे ज़्यादा नौजवान लोग कहाँ रहते हैं, इंडिया में रहते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिया डेवलपिंग कंट्री है और डेवलपिंग कंट्री होने के कारण मेडिकल फैसिलिटी उतना अच्छा प्रोवाइड नहीं होने के कारण लोगों का जो जी जो लोगों का जीवन है वो डेवलप देशों से कम है। अभी इंडिया के ए, जो भी लोग हैं वो 69 ईयर्स ही जी पाते हैं, जो उनका एवरेज एज है। और इसके हिसाब से बता दूं कि दुनिया में हमारे जो जितने लोग हैं, भारत जितना, भारत का जो पॉपुलेशन है वो पूरा दुनिया का कितना परसेंट बनता है, सत्रह point seven, seventeen point seven percent पूरा दुनिया का पॉपुलेशन यही इंडिया में रहता है। इस बात को याद रखिएगा आप। हमारे लिस्ट में तीन नंबर पे कौन सा देश है? वो देश है यूनाइटेड स्टेट, यूएसए, अमेरिका तीन नंबर पे आता है। याद रखिएगा, चीन एक नंबर पे, दो नंबर पे इंडिया है और तीन नंबर पे यूनाइटेड स्टेट यूएसए है। इसका पॉपुलेशन कितना है? तैंतीस करोड़ है। और क्यों है? क्योंकि अमेरिका डेवलप कंट्री है और डेवलप कंट्री और दुनिया का सुपर पावर होने की वजह से काफ़ी सारे लोग यहाँ पे करियर बनाने के लिए माइग्रेट करते हैं अमेरिका में। जैसे आपको पता होगा कि हमारे बहुत सारे इंडियन लोग वहाँ भरे पड़े हैं अमेरिका में। उसी तरह अमेरिका काफ़ी सारे देशों को लोगों को अपने यहाँ वीज़ा देकर रखे हुए हैं। तो इसलिए जो अमेरिका का पॉपुलेशन है वो काफ़ी बढ़ गया पहले से और दुनिया का तीसरा नंबर कंट्री है। इसके साथ याद रखिएगा कि अमेरिका के पास रिसोर्स की कोई कमी नहीं है। अगर उसके पास इतना पॉपुलेशन है जो कि रिसोर्स के बैलेंस में ही है, उससे ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पे देखिए दुनिया का कितना लैंड के हिसाब से, अगर एरिया के हिसाब से देखा जाए तो अमेरिका कितना नंबर पे आता है? अमेरिका आपका चौथे नंबर पे आता है अगर दुनिया का सबसे बड़ा देश के हिसाब से देखा जाए तो। और यहाँ का जो एवरेज एज है अमेरिका का वो कितना है? अड़तीस साल। एक आदमी अभी जितने भी लोग हैं उनका एवरेज एज अभी कितना चल रहा है? अड़तीस साल चल रहा है। और एक साल में इसका पॉपुलेशन कितना, कितने रेट से बढ़ रहा है? तो 1.8 परसेंट, जो कि इंडिया से कम ही है, ठीक है। और आपका वर्ल्ड में इसका कितना शेयर बनता है? इस यहाँ का जो 33 करोड़ पॉपुलेशन है वर्ल्ड में कितना परसेंट यहाँ लोग रहते हैं? तो रहते हैं 4.25 परसेंट, four point two five percent लोग अमेरिका में रहते हैं। याद रखिएगा इस बात को। और एक बात आपको ये बता दूं कि इंडिया अगर लैंड के हिसाब से देखा जाए, एरिया के हिसाब से, तो पूरा दुनिया में 2.4 परसेंट ही है। बाकी इंडिया में रहने वाले कितने परसेंट लोग हैं? 17.70। याद रखिएगा दो परसेंट एरिया है और रहने वाले लोग सत्रह परसेंट पूरा दुनिया के, जो कि बहुत ज़्यादा है, ठीक है। रिसोर्स के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन है यहाँ पे।
और उसके बाद चौथे नंबर पे कोई कंट्री है तो वो है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में कितना पॉपुलेशन है? 27 करोड़। याद रखिएगा कि दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम कंट्री है आपका, सबसे ज़्यादा मुस्लिम लोग इंडोनेशिया में ही रहते हैं और सेकेंड नंबर पे है भारत, ठीक है। और इसके हिसाब से याद रखिएगा कि यहाँ पे जो डेंसिटी है one five one five one, एक किलोमीटर में एक सौ इक्यावन लोग ही रहते हैं यहाँ पे। और इसका जो एरिया है वो कितना है? 18 लाख किलोमीटर स्क्वायर, जो कि अगर बात किया जाए कि इसके हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से अगर एरिया इसका देखा जाए तो ठीक ही ठाक बैलेंस में आता है, ठीक है, ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता यहाँ पे। और यहाँ का जो रेट है बढ़ने का, पॉपुलेशन यहाँ पे 2.3 परसेंट का रेट से बढ़ रहा है। और वर्ल्ड में इंडोनेशिया कितने परसेंट लोगों को अपने यहाँ रखे हुए है? 3.5 परसेंट। याद रखिएगा इंडोनेशिया पूरे वर्ल्ड का पॉपुलेशन को three three point five percent अपने यहाँ समेटे हुए है। और इसके बाद हम लोग देखेंगे पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान भी टॉप फाइव में है पॉपुलेशन में, याद रखिएगा पांचवा नंबर यही कंट्री है, यहाँ पे 22 करोड़ लोग रहते हैं, ठीक है। और ये पॉपुलेशन और ज़्यादा होता पर काफ़ी लोग वहाँ से माइग्रेट करके इंडिया चले आते हैं, ठीक है, इसके कारण वहाँ पे पॉपुलेशन पर फिर भी इंडिया पाकिस्तान का जो पॉपुलेशन है काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और वहाँ पे रिसोर्स का भारी कमी है और एरिया भी उसका छोटा है, इसीलिए काफ़ी चीज़ें वहाँ पे महंगे मिलते हैं क्योंकि रिसोर्स कम है, लैंड कम है उसका और लोग बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, इसीलिए हर चीज़ वहाँ पे महंगा मिलता है। और, और बता दूँ एक किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं? दो सौ सतासी लोग एक किलोमीटर में आपका रहते हैं। और यहाँ का देखिए एक खासियत ये है आपका कि जो रेट है 3.6 परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है, मतलब इंडिया से अगर कहा जाए तो दो गुना रफ्तार से पाकिस्तान का पॉपुलेशन बढ़ रहा है। और दुनिया भर में, दुनिया के कितने लोग पाकिस्तान में रहते हैं? 2.83 परसेंट लोग पाकिस्तान में रहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा पाकिस्तान डेवलपिंग कंट्री है, ठीक है। और उसके बाद आता है ब्राज़ील। ब्राज़ील हमारे लिस्ट में सिक्स नंबर पे है। और ब्राज़ील कौन से कंटिनेंट में आता है? तो ये आता है साउथ अमेरिका में। और अगर बात किया जाए ब्राज़ील के एरिया के हिसाब से तो दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा पांचवा सबसे बड़ा कंट्री है, ठीक है। इसके साथ आप ये भी याद रखिएगा कि 21 करोड़ जनसंख्या है और इसका एरिया बहुत ज़्यादा है, इस हिसाब से यहाँ पे एक किलोमीटर में मात्र 25 लोग ही रहते हैं, मतलब लोगों का यहाँ पे कमी है, ठीक है। और लोग ज़्यादा ना होने के कारण इसका ग्रोथ उतना तेज़ी से नहीं हो पा रहा है। याद रखिएगा यहाँ पे लोगों का कमी है और इन देशों में लोगों का बहुत ज़्यादा भरमार है।
और देखिए इसका एरिया 83 लाख, तिरासी लाख का इसका एरिया पड़ता है, जो कि इंडिया से आपका लगभग आपका कहा जाए तो 2.8 गुना ज़्यादा है। और यहाँ पे देखिए एज, वहाँ पे जितने भी ब्राज़ील में लोग हैं उनका अभी एज कितना चल रहा है, थर्टी थ्री, मतलब युवा लोग ही हैं। और जो रेट चल रहा है, जो रेट हिस्सा बढ़ रहा है वहाँ ब्राज़ील पे, वो कितना है, 1.7 परसेंट। याद रखिएगा इन सब बातों को। और ब्राज़ील मतलब बैलेंस वहाँ पे पॉपुलेशन अभी भी कम है। उसके बाद आपका नाइजीरिया आता है। नाइजीरिया अफ्रीका में पाया जाना, अफ्रीका में ये इसका स्थिति है और ये बहुत ही गरीब देश है। और गरीब देश होने के कारण यहाँ का जनसंख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। जैसे देखिए यहाँ पे 20 करोड़ ही पॉपुलेशन है। और उसकी, उसके बाद है बांग्लादेश। बांग्लादेश में 16 करोड़ लोग रहते हैं, जो कि आपका इंडिया का पड़ोसी देश है। ये भी डेवलपिंग कंट्री है और ये भी जनसंख्या को लगाम नहीं लगा पा रहा है और काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इलाका कम है और लोग तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जो कि अब बैलेंस नहीं रहा दोनों में। और दुनिया का नौवां नंबर कंट्री कौन है पॉपुलेशन के हिसाब से, वो है रसिया, चौदह करोड़। और आपको बता दूं कि इंडिया, रसिया दुनिया का सबसे बड़ा देश है एरिया वाइज, ठीक है। इंडिया से छः गुना ज़्यादा इसका एरिया है और मात्र चौदह करोड़ लोग ही रहते हैं। मतलब यहाँ पे लोगों का अगर कहा जाए तो बहुत ज़्यादा अकाल है, कमी है लोगों का। अगर लोग यहाँ पे कम से कम पचास साठ करोड़ रहते तो ये काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ कर लेता, ठीक है। इसके पास लोगों का कमी होने की वजह से बहुत सारे ये प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट में इनको लोगों का कमी पड़ जाता है, कारखाने में लोग कम पड़ जाते हैं, ठीक है। और दस नंबर है हम आ, कौन सा देश है, मैक्सिको। याद रखिएगा दुनिया का दसवां सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला कंट्री है वो है मैक्सिको, ठीक है। तो ये वीडियो हमारा यहीं तक ख़त्म हुआ। याद रखिएगा ये दुनिया के दस देश हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके सामने लाने वाला हूँ। तब तक धन्यवाद।